ढाबा या रेस्टोरेंट जाके dal तड़का हम हमेशा ही ऑर्डर करते हैं, लेकिन ढाबा वाली जो dal तड़का होती है उसका एक अलग ही फ्लेवर, बहुत ही अलग सा स्वाद होता है जो घर पर नहीं आ पाता। लेकिन आज की इस रेसिपी में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कैसे आप ढाबा या बल्कि उससे भी ज़्यादा टेस्टी dal तड़का कुछ सिंपल ट्रिक्स के साथ घर पर आसानी से बना सकेंगे। आज जो dal तड़का मैं आपके साथ शेयर करूंगी इसको मैं बनाऊंगी Green Lentil से। इसको आप हरी dal भी कह सकते हैं। काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स है। इसको मैंने लिया है तीन चौथाई cup और इसको मैंने अच्छे से धोकर दो घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था। भिगोने के बाद dal कुछ इस तरीके से फूल चुके हैं। ये जो dal है ये मसूर dal जैसा ही दिखता है, बट ये हरे रंग का होता है और मसूर dal से साइज़ में थोड़ा सा बड़ा होता है। बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स है, हड्डियों को स्ट्रॉन्ग बनाता है, हार्ट को ठीक रखता है, वेट लॉस में हेल्प करता है और भी ढेर सारे हेल्थ बेनिफिट्स है इस dal को खाने के। सबसे पहले हम कुकर में डालेंगे दो बड़े चम्मच तेल। मैंने यहाँ पे रिफाइन Oil का इस्तेमाल किया है, आप चाहो तो घी या Butter कुछ भी डाल सकते हो। तेल गर्म होते ही इसमें जाएगा एक तेज पत्ता और साथ में एक छोटा सा टुकड़ा दालचीनी का, एक छोटा चम्मच जीरा। इसको थोड़ा सा फ्राई करेंगे और साथ साथ हम इसमें डालेंगे हींग, दो चुटकी। हींग से बहुत ही बढ़िया ढाबे जैसा टेस्ट आता है, फ्लेवर आता है, इसलिए हींग ज़रूर ऐड करें। थोड़ा सा भून लेने के बाद अब दो बड़े साइज़ की लहसुन की कलियाँ, जिसको मैंने हल्का सा कूट लिया, इसको डाल दिया है। इसको हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे। साथ साथ ये मैंने थोड़ा सा अदरक लिया है, लगभग आधा छोटा चम्मच कद्दूकस करके डाल दिया है। दो से तीन बारीक कटी हरी मिर्च। इन सारी चीज़ों को हमें अच्छे से भून लेना है कुछ सेकेंड्स के लिए। जलने नहीं देना है लहसुन या अदरक को, जलने से इसका टेस्ट पूरा बिगड़ जाएगा, इसलिए बस हल्का सा कच्चापन दूर हो जाए और हल्की सी भुनी भुनी सी खुशबू आ जाए तब हम इसमें ऐड करेंगे एक बड़े साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज को डालकर दो से तीन मिनट हम इसको फ्राई करेंगे। प्याज को मैंने अच्छी तरीके से भून लिया है। अब हम इसमें डाल देंगे दो कटे हुए टमाटर। टमाटर डालते साथ ही मैं यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक भी ऐड कर दूँगी ताकि टमाटर प्याज जो है ना अच्छे से पक जाए, बढ़िया से गल जाए। तो मैं एक ही बार में स्वाद अनुसार नमक यहीं पर ऐड कर दे रही हूँ ताकि बाद में हमें dal में डालने की ज़रूरत ना पड़े। तीन से चार मिनट हम इसकी भुनाई कर लेंगे। बढ़िया से टमाटर प्याज सॉफ्ट हो चुके हैं, अच्छे से फ्राई हो गए हैं। अब मैं यहाँ पे डालूंगी बाकी के मसाले। आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च, साथ में आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर और आधा छोटा चम्मच जीरा पाउडर। मसाले अधिक नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा सा मसाले डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और बढ़िया से हमें इसकी करनी है भुनाई। दो से तीन मिनट हमें इसकी बढ़िया से करनी है भुनाई। ढाबा या रेस्टोरेंट की जो रेसिपीज़ होती है ना, चाहे वो dal हो या कोई भी रेसिपी हो, उसमें मसाले को बहुत ही अच्छे से भूना जाता है और उसी से जो है ना स्वाद बहुत ही उभर कर आता है। मसाले बढ़िया से भुन चुके हैं। अब हम क्या करेंगे, हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा भिगोया हुआ dal.
अब हमें क्या करनी है? करनी है dal की बढ़िया से भुनाई। dal को मसालों के साथ लगभग हम एक से दो मिनट तक फ्राई करेंगे। जितने अच्छे से हम इसको भूनेंगे, बढ़िया से dal में भी ना भुना भुना सा फ्लेवर ऐड होगा और दाल तड़के का टेस्ट ऐसा आएगा कि आप पूछो मत, जब खाओगे तभी पता चलेगा। dal की भुनाई करते समय दो छोटे चम्मच Kasuri methi भी डाल देंगे। बहुत ही बढ़िया ढाबा या रेस्टोरेंट जैसा स्वाद देता है Kasuri methi. इसको भून लेंगे। dal की भुनाई के बाद हम इसमें ऐड कर देंगे गरम पानी। जितनी ज़रूरत हो उस हिसाब से आप डाल दें। मैंने लगभग 500 ml इसमें गर्म पानी का ऐड किया है। गर्म पानी क्यों डालना है? ताकि स्वाद जो है बिगड़े ना। गर्म पानी डालने से स्वाद बिल्कुल बरकरार रहता है, स्वाद बिगड़ता नहीं है। छोटे छोटे से ट्रिक्स है जो मैं आपको बताते जा रही हूँ ताकि दाल तड़का बिल्कुल टेस्टी और बहुत ही परफेक्ट बनकर तैयार हो। तो मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब हम कुकर का ढक्कन लगाएंगे और लगभग दो से तीन सीटी आने तक इसको पका लेंगे। कभी-कभी dal दो सीटी में भी पकता है, कभी तीन सीटी भी लग जाते हैं। तो मैंने यहाँ पे तीसरी सीटी लगने के बाद फ्लेम को बंद कर दिया है। पूरा सीटी अपने आप निकलने देंगे, प्रेशर निकलने देंगे, उसके बाद ही हमें इसका ढक्कन खोलना है। तो यहाँ पे पूरा प्रेशर अपने आप निकल चुका है। सीटी को हम थोड़ा सा हटा लेंगे और उसके बाद ढक्कन खोल लेंगे। dal को आप यहाँ पे एक बार ज़रूर चेक कर लें। तो यहाँ पे dal जो है ना बिल्कुल परफेक्टली कुक हो चुका है। अगर आपको लगे कि dal में थोड़ी सी कसर बाकी है तो वापस से आप ढक्कन लगा के एक सीटी और लगा लें। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया छिड़क रही हूँ, बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर देता है। और ये देखिए टेक्सचर दाल तड़के का। शुरू में मैंने पानी थोड़ा सा ज़्यादा डाला था क्योंकि dal जैसे जैसी हल्की सी सेट होती है ना, dal थोड़ा सा गाढ़ा हो जाता है। तो चलिए पहले इसको हम सर्व कर लेते हैं, उसके बाद हम इसके लिए एक स्पेशल ढाबा या रेस्टोरेंट स्टाइल वाला तड़का तैयार करेंगे जो इसको देगा टेस्ट का ब्लास्ट। तो इसको मैंने सर्व कर लिया है। परफेक्ट थिक है हमारा dal, एकदम पतली नहीं है और एकदम गाढ़ा भी नहीं है, एकदम परफेक्ट टेक्सचर है। तो dal आपको जितनी पतली या गाढ़ी चाहिए उसी हिसाब से आप इसमें पानी ऐड करें बॉईल करते समय। तो चलिए इसके लिए स्पेशल तड़का तैयार कर लेते हैं। पैन रख दिया है मैंने, इसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच Butter. आप चाहे तो घी या फिर रिफाइन Oil का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट Butter डालने से बिल्कुल ढाबा जैसा टेस्ट आएगा। इसमें मैं डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच जीरा, तीन गोल वाले सूखे लाल मिर्च, साथ साथ इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। लहसुन को डाल के हल्का सा इसको हमें फ्राई करना है, इसका फ्लेवर रिलीज़ होना चाहिए तेल में, तभी बढ़िया सा टेस्ट आएगा। साथ में एक छोटा चम्मच अदरक लिया है मैंने, जिसके ऐसे जूलियन पीस में कट करके डाल दिया है। इन सारे चीज़ों को हल्की सी भुनाई करनी है। अब हींग मैंने ऑलरेडी dal को पकाते समय ही डाला था, इसलिए वापस से हींग नहीं डालेंगे वरना ज़्यादा हींग का फ्लेवर आएगा। थोड़ा सा धनिया डाल दिया है फ्रेश वाला, इसको फ्राई कर लेंगे। और अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा जब ये फ्राई हो जाए, बढ़िया सी खुशबू आ जाए, जीरा भी भुन चुका है, अदरक लहसुन भी भुन चुके हैं, अब हम फ्लेम को कर देंगे बंद।
फ्लेम को बंद करने के बाद आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे, इसको करेंगे बढ़िया से मिक्स। कश्मीरी लाल मिर्च से कलर बहुत ही बढ़िया आता है इस तड़के का। और ये हमारा बढ़िया सा तड़का हो चुका है बिल्कुल रेडी। गर्मा गर्म तड़के को हम डाल देंगे हमारे दाल के ऊपर। बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर ऐड होता है और साथ में बिल्कुल ढाबा या रेस्टोरेंट जैसा लुक भी आता है। तो ये लीजिए, ये हमारा तड़का गया इस दाल के ऊपर। बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर देता है और क्योंकि हमने Butter का इस्तेमाल किया है तो Butter से वैसे ही टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आएगा, बिल्कुल ढाबा या रेस्टोरेंट जैसा टेस्ट देता है। थोड़ा सा फ्रेश धनिया डाल देंगे ऊपर से और ये हमारा dal tadka हो चुका है रेडी। तो ये जो Green Lentil है, इससे आप इस तरीके से dal tadka बना के देखें, हेल्दी तो है ही, साथ में स्वाद भी बहुत ही बढ़िया आता है। तो ये लीजिए, तैयार है स्पेशल Dhaba Style Dal tadka, बहुत ही आसानी से, बहुत ही क्विक तरीके से और बहुत ही टेस्टी। अपने आप में ही ये इतनी ज़्यादा ज़बरदस्त टेस्टी है कि इसके साथ और किसी भी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। आप चाहे तो इसको मेरी तरीके से राइस के साथ एंजॉय कर सकते हैं या फिर रोटी पराठे के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही यमी, बहुत ही डिलीशियस लगती है। तो अगर आज की ये मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना ध्यान रखें।